अच्छा, ऐसी कोई STRATEGY है जो आपको डेली 3% प्रॉफिट दे जाए या फिर 3% के आसपास? गाइज आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कुछ ऐसे ही STRATEGY बेस्ड कॉन्सेप्ट के ऊपर। और जैसा कि आपको पता है इस चैनल पे ज़्यादा STRATEGY कवर नहीं की जाती है, लेकिन जब भी हम कोई STRATEGY लेके आते हैं तो हमारे क्लाइंट्स और हमारे जो मेंबर्स हैं वो बहुत अच्छी प्रॉफिट जो है वो उस पर्टिकुलर STRATEGY से बनाते हैं। तो गाइज यहाँ पे पहले ये नोटिस किया जाता है कि क्या ये STRATEGY आपके काम आएगी। अगर वहाँ पे प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो तभी आप तक पहुँचाई जाती है, अदरवाइज हम उस टाइप की STRATEGY यहाँ पे अपलोड नहीं करते हैं जो आपको फ़ायदा नहीं देगी। तो डेफिनेटली ये वीडियो आपको अच्छा फ़ायदा देगी अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं कि डेली 3% प्रॉफिट एज अ intraday कैसे निकाला जाए। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं थंबनेल पे या फिर अभी स्क्रीन पे 9:15 AM कॉन्सेप्ट है इस STRATEGY का, यानी कि जब मार्केट खुलता है, यानी कि प्री ओपन मार्केट होता है, उसके बेस पे जो है वो आपको इस STRATEGY कॉन्सेप्ट को समझना है। डेफिनेटली आप एक अच्छी खासी प्रॉफिट जो है वो इस सिंपल सी STRATEGY से ले पाएंगे। साथ ही मेंशन करना चाहूँगा ये उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल ही नए हैं intraday में, वो इस टाइप के STRATEGY कॉन्सेप्ट के साथ एक अच्छी खासी प्रॉफिट जो है वो मंथली तैयार कर सकते हैं। साथ ही ये प्रो ट्रेडर यानी कि जो एडवांस ट्रेडर हैं उनके लिए भी बहुत ही अच्छी साबित होगी अगर वो STRATEGY के रूल्स को फॉलो करके काम करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप वीडियो को बीच में स्किप कर दोगे गाइस तो डेफिनेटली आप बेस्ट पार्ट जो है इस वीडियो का वो मिस कर सकते हो। तो मेरी यहाँ पे एक ही रिक्वेस्ट है वीडियो को शुरू करने से पहले कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। अगर, अगर आपको ये STRATEGY प्रॉफिटेबल नहीं लगती है तो आप अपना कमेंट ज़रूर शेयर करें और हमें बताएं कि इससे आपको फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि इस STRATEGY को हमने बैक टेस्ट किया है, हमने बहुत बार इस कॉन्सेप्ट पे काम किया है और बहुत अच्छा रिजल्ट हमें इस पर्टिकुलर STRATEGY पे मिला है। उम्मीद करूंगा कि ये STRATEGY आपके लिए भी बहुत ही खास हो। मैंने ट्वीट किया था गाइस कुछ दिन पहले, अगर आपने नोटिस किया होगा इस पर्टिकुलर थंबनेल का कि क्या आप चाहते हैं इस वीडियो को, वहां पे बहुत ज़्यादा लाइक्स हमें मिले। तो जो हमारी जनरल पोस्ट होती हैं ट्विटर पे उससे ज़्यादा इस पर्टिकुलर ट्वीट पे बहुत ज़्यादा लोगों का सपोर्ट मिला और लोगों ने चाहा कि ये वीडियो अपलोड हो, तो यहाँ पे आपके सामने ये वीडियो प्रेजेंट करी जा रही है। तो गाइस वीडियो की शुरुआत में मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसको लाइव मार्केट में अगर मैं प्रेजेंट करता तो आपके लिए और भी अच्छा साबित हो सकता था, लेकिन लाइव मार्केट में हमारे साथ कुछ लोग काम करते हैं, intraday trading करते हैं, तो हमें सही समय नहीं मिल पाता है। डेफिनेटली मैं कोशिश करूंगा एक दिन जो है वो उनको गैप दे दूंगा और उसके बाद जो है यहाँ पे लाइव मार्केट में लाइव प्रूफ के साथ भी आपके साथ STRATEGY को शेयर करने की कोशिश करूंगा। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट की अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल UD Trend को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सिंपली आपको एक रेड कलर का बटन दिखेगा इस टाइप का सब्सक्राइब का, उसे ज़रूर दबा दें। साथ ही आपको एक बेल आइकन दिखेगा, उसे भी दबा दें ताकि हम जब भी कोई नई अपडेटेड वीडियो लेके आएँ तो वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। यहाँ पे कुछ और भी वीडियो सीरीज आप देख सकते हो। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो आप हमारी इन सीरीज को, जो कि है बैंक निफ्टी निफ्टी का एक सीरीज और दूसरा है डेली दो स्टॉक का इंट्राडे कॉन्सेप्ट का सीरीज, उसको फॉलो करके आप डेली रूटीन में एक परफेक्ट इंट्राडे ट्रेडिंग कर पाएंगे। चलिए गाइस बढ़ेंगे वीडियो में आगे। और तो गाइस सबसे पहले हमको आना है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के ऑफिशियल वेबसाइट पे। गाइस ये है एक न्यू वेबसाइट और आपको न्यू वेबसाइट पे ही काम करना है, क्योंकि जैसे ही आप N S E India dot com लिखोगे आपके सामने यही खुल के आएगी। सिंपली जाना है तीसरे नंबर का टैब जो कि आपको दिख रहा है मार्केट डेटा, वहाँ पे आपको प्री ओपन मार्केट पे क्लिक कर देना है। गाइस जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने प्री ओपन मार्केट के डेटा आ जाएंगे। नौ सात आप देख सकते हो, नौ बज के सात मिनट तक यहाँ पे जो है वो डेटा अपडेट हो जाता है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख जाएगी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि नाइन जुलाई का जो डेटा है उसमें हमें मार्केट डिक्लाइन होते हुए नजर आया। लेकिन ये स्ट्रेटेजी किसी भी टाइप के मार्केट में काम करेगी। और यहाँ पे आपको समझने वाली बात यह है कि आपको सिर्फ और सिर्फ बाइंग कॉन्सेप्ट पे काम करना है, बिल्कुल शॉर्ट सेलिंग का यहाँ पे कॉन्सेप्ट इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी में नहीं जमेगा, तो इस बात का ध्यान जरूर रखिएगा। एडवांस डिक्लाइन आपको कुछ नहीं देखना है, सिंपली जाना है नीचे और यहाँ पे आपको चेंज परसेंटेज जो दिख रहा है उसको कर देना है आपको असेंडिंग। ठीक है, यहाँ पे असेंडिंग डिसेंडिंग ऑप्शन दिए हुए हैं, तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा सबसे ज्यादा मूवमेंट किस पर्टिकुलर स्टॉक्स में बुल साइड हमें देखने को मिल रही है, जिसमें पहला स्टॉक है J S W steel, Eicher motor, Tata steel, Cipla and Bajaj Finserv. तो गाइज ये पांच स्टॉक जो हैं उसके ऊपर ही अपना व्यू रहेगा। सिंपली आप अपने Zerodha टैब को खोलिएगा और यहाँ पे आप अपने चार्ट्स ओपन कर लीजिएगा। आपको पांच चार्ट ओपन करने होंगे जो कि मैंने आपको बताया अभी। प्री ओपन मार्केट में जो टॉप गेनर में हमें देखने को मिल रहा है, सिंपली इन पांच स्टॉक के चार्ट खोल दीजिएगा। तो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं J S W steel, Eicher motor, Tata steel, Cipla and Bajaj Finserv, यहाँ पे पांचों चार्ट हमने खोल दिए हैं। टाइम फ्रेम आपको जो है वो रखना होगा गाइस यहाँ पे पाँच मिनट का, सिंपली आप रख दीजिए। तो गाइज आप देख पा रहे हैं पाँच मिनट का चार्ट आपको खोल के रख देना है और आप रेडी हो जाएंगे नौ बज के सात मिनट से नौ बज के पंद्रह मिनट का आपके पास समय रहेगा। और ये जो सात आठ मिनट आपको मिलेंगे वो बहुत ही ज़्यादा होंगे आपको ये सब प्रोसेस करने के लिए। तो गाइज आप रेडी हो अपने सेटअप के साथ और पांच स्टॉक जिस पे आपका पूरा व्यू होना चाहिए उस पर्टिकुलर डे में, क्योंकि वो प्री ओपन मार्केट के टॉप गेनर हैं। और यहाँ पे गाइज हमें कंप्लीट ब्रेकआउट पे काम करना है, ना तो यहाँ पे किसी इंडिकेटर की हमें ज़रूरत है। यहाँ पे ये मेरे सेटअप में इंडिकेटर्स है इसलिए दिख रहा है, अदरवाइज हमें किसी भी टाइप के इंडिकेटर्स या फिर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही यहाँ पे वी वैप को लगाने की ज़रूरत है। लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पे जो डेटा मेरे स्क्रीन पे आपको दिख रहा है वो मेरा रेगुलर सेटअप है इसलिए दिख रहा है, लेकिन आपको जो समझने वाली बात है को आप गौर से समझ लीजिए, डेफिनेटली आपके डाउट जो है वो क्लियर हो जाएंगे। गाइस यहाँ पे सिंपल मैं दो बातें यहाँ पे आपके साथ शेयर करूंगा, उसको सिर्फ ध्यान में रख लीजिएगा कि जो टॉप गेनर है उसके प्रीवियस सेशन को आपको फॉलो करना है और प्रीवियस सेशन का जो ब्रेकआउट हमें मैच करता है वहां पे हमें बाइंग पोजीशन बनानी है। तो ये कैसे काम करेगा उसको समझ लीजिए। गाइज ये चीज़ें आपको पेड कॉन्सेप्ट में भी नहीं मिलेंगी। अगर आप महंगे महंगे पेड कोर्सेज करोगे तो वहां पे भी ऐसी चीज़ें नहीं बताई जाएंगी जो हम यहाँ पे यूट्यूब में आपके साथ फ्रीली अवेलेबल करवा रहे हैं। तो गाइज आप देख पा रहे हैं जैसे कि JSW स्टील है और यहाँ पे है तारीख 9, प्री ओपन मार्केट में हमें पता चल गया कि यहाँ पे स्टॉक ओपन हो रहा है। मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लाइन मैंने ड्रॉ कर दी है हॉरिजॉन्टल। तो ओपनिंग प्राइस जो थी वो थी 674। हमें यहाँ पे एंट्री लेनी है या नहीं लेनी है ये अभी नहीं समझना है आपको, अभी आपको देखना है प्रीवियस सेशन। चार्ट को थोड़ा जूम आउट करिए। प्रीवियस सेशन में आपको यहाँ पे एक जोन बनाना है और जोन आपको कैसे बनाना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जोन आपको बनाना है, एक आप ले सकते हैं रेक्टेंगुलर, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कहाँ पे बार बार रेसिस्टेंट हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे कि ये जो एरिया हमें दिख रहा है ये एक कंसोलिडेट एरिया है और हमें सिर्फ कंसोलिडेट एरिया को फाइंड करने की कोशिश करनी है। ये अभी आपको थोड़ा डिफिकल्ट लग सकता है, लेकिन जैसे जैसे आप इन चीज़ों में एंटर होते जाएंगे और जैसे जैसे इस टाइप की स्ट्रेटेजी पे काम करेंगे आपके डाउट्स और भी ज़्यादा क्लियर होंगे। तो गाइज यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 1 time, 2 time, 3 time, 4 time, fifth time यहाँ पे ब्रेकआउट करके स्टॉक ने एक अच्छी बहुत खास यहाँ पे मूवमेंट दिखाई है। तो हमें जो है वो इसी लाइन का वेट करना है। आप चाहे तो इसको एंड तक ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ तक ही करूँगा क्योंकि मुझे पता है कि इस लेवल पे जब प्राइस ब्रेक करेगा तब मुझे काम करना है। तो यहाँ पे आज के दिन में आप देख सकते हो कहीं पे भी हमें मौका नहीं मिला। स्टॉक का प्राइस ओपन होता है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे स्टॉक प्राइस ओपन हुआ, उसके बाद स्टॉक में मूवमेंट आई, लेकिन हम तब तक यहाँ पे एंट्री नहीं लेंगे जब तक इस पर्टिकुलर एरिया को ब्रेकआउट के साथ ऊपर की ओर स्टॉक बढ़ना चालू ना हो जाए। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लास्ट में हमें ब्रेकआउट दिया है और यहाँ पे हमारे पास मौका था एंटर करने का, लेकिन ये है क्लोजिंग टाइम, आप देख पा रहे हो तकरीबन 2:50 या फिर 3 बजे का टाइम फ्रेम है, तो इतना लेट इंट्राडे में एंटर करना सेफ नहीं होगा, इसलिए हम इस पर्टिकुलर स्टॉक को अवॉइड कर देंगे उस दिन में। आप देख पा रहे हैं दूसरा हमारे सामने यहाँ पे आ रहा है आइचर मोटर, जिसमें प्री ओपन मार्केट में हमें बहुत ही ज़्यादा बुलिश देखने को मिला स्टॉक, जो कि ब्रेकआउट के साथ ही था, बहुत ज़्यादा ऊपर ओपन हो गया था। तो हम थोड़ा वेट करके देखेंगे कि क्या होगा स्टॉक में, तुरंत तो हमें एंट्री लेनी नहीं है और डेफिनेटली हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो ब्रेकआउट पे है और यहाँ पे नियर बाय हमें कोई लेवल्स देखने को नहीं मिल रहे हैं। ये वहीं पे ओपन हुआ जहाँ पे इसका ब्रेकआउट था। मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करके आपको दिखा देता हूँ। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक बार टच हुआ, यहाँ पे हुआ, और यहाँ पे भी सेम सिनारियो बन गया, यानी कि हाईएस्ट पॉइंट पे खुल के प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो गई और इंटायर डे स्टॉक जो है वो ओपनिंग लेवल से नीचे ही रहा। ये पर्टिकुलर स्टॉक भी हमारे काम का नहीं है गाइस, क्योंकि मार्केट डिक्लाइन गया उस दिन, यहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी हमें देखने को नहीं मिली। लेकिन अगर आप बुलिश मार्केट में इस टाइप की स्ट्रेटेजी पे काम करोगे तो डेफिनेटली आपको बहुत सारे स्टॉक में अपॉर्चुनिटी मिलेगी और बहुत अच्छी प्रॉफिट जो है वो आप ले पाओगे। कंप्लीट प्राइस एक्शन कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे सिर्फ ब्रेकआउट बेस्ड स्ट्रेटेजी है और आराम से आप तीन से चार स्टॉक में दो तीन परसेंट प्रॉफिट निकाल पाओगे। कोई बड़ी यहाँ पे रॉकेट साइंस नहीं है ये स्ट्रेटेजी, सिंपल स्ट्रेटेजी। और मुझे पता है कि ये कई लोगों को पसंद आएगी और आप अच्छी खासी प्रॉफिट भी यहाँ पे ले पाओगे। तो गाइस जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, तीसरा स्टॉक हमारे सामने है टाटा स्टील। क्योंकि दो स्टॉक के हमारे जो क्राइटेरिया हैं, हमारी स्ट्रेटेजी के जो क्राइटेरिया है वो मैच नहीं किए तो, तो हमने उसे अवॉइड कर दिया। टाटा स्टील जैसा कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे जो जोन बन रहा था वो जोन बन रहा था ये हॉरिजॉन्टल लाइन, जो कि वन टाइम यहाँ टच हुई, बीच में एक बार फिर कोशिश की गई प्रॉफिट बुकिंग के साथ, फिर इस लाइन पे करेक्ट होकर डाउन ट्रेंड में चला गया। जब ये पर्टिकुलर एरिया आप देख पा रहे हो, यहाँ पे मैं ड्रॉ कर देता हूँ पूरा, जब ये पर्टिकुलर एरिया हमें सिग्नल देगा कि यहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ेगा तब बाइंग करनी है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे क्लोजिंग में हमें एक ब्रेकआउट मिला था, अगर हम चाहते तो इस लेवल पे बाय कर सकते थे, लेकिन क्योंकि ये क्लोजिंग टाइम आ चुका था और एंटायर डे हमें सही ट्रेंड नहीं मिला तो हम इस पर्टिकुलर स्टॉक में भी रिस्क नहीं ले सकते हैं। वैसे बहुत सारी अपॉर्चुनिटी हमने यहाँ पे मिस कर दी, लेकिन अगर आपको ज़्यादा अच्छी एक्यूरेसी के साथ काम करना है तो आपको अपने लेवल्स का वेट ज़रूर करना होगा। तो गाइज ये पर्टिकुलर स्टॉक भी हमारे काम का नहीं है। सिमिलरली सिप्ला में भी वही हुआ, यहाँ पे सेम सिनारियो बन रहा था, बहुत ही लॉन्ग कंसोलिडेशन यहाँ पे डाउन ट्रेंड देखने को मिला हमें। तो गाइस सिप्ला आप देख पा रहे हो यहाँ पे प्लेन यहाँ पे डाउन ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है। और अगर बात करूँ मैं कंसोलिडेशन का तो बहुत ही लॉन्ग और फार कंसोलिडेशन है, दूर रह गया वो चीज़। हमें तुरंत का देखना है, हमें नियर बाय कंसोलिडेशन सर्च करना है। और क्योंकि यहाँ पे कंप्लीट डाउन ट्रेंड है तो हम इस टाइप के स्टॉक को भी अवॉइड करेंगे। अब यहाँ पे कई लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि अपॉर्चुनिटी हमें क्यों नहीं मिल रही है, तो इसका एक रीजन मैं बता रहा हूँ। प्री ओपन मार्केट डिक्लाइन था तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि सभी स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग हो और हमारे लेवल्स जो हैं वो क्रॉस ना हो। लेकिन अगर ये बुलिश मार्केट होता तो हमें बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती। बात करूं मैं आज के मार्केट यानी 9 जुलाई के मार्केट की भी, तो हमें बजाज फिनसर्व में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देखने को मिली थी। 9 तारीख आप देख पा रहे हो यहाँ पे नाइन्थ ऑफ जुलाई का यहाँ पे ओपनिंग टाइम ये है, ठीक है, ये जो आपको पॉइंट दिख रहा है। तो यहाँ से स्टॉक में हमें कहाँ पे एंटर करना था आप देख पा रहे हो, जैसा कि हमारा स्ट्रेटेजी कॉन्सेप्ट है, कंसोलिडेशन कहाँ पे हो रहा है, ये लेवल पे कंसोलिडेशन हो रहा है, ठीक है। तो जब इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करेगा स्टॉक तब हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी पे काम करना है, क्योंकि लॉन्ग कंसोलिडेशन आप देख पा रहे हो 7 तारीख, 8 तारीख और 9 तारीख की शुरुआत तक ये इसी जोन में ट्रेड हो रहा था, एक लॉन्ग कंसोलिडेशन था। और जैसे ही इस लेवल को ब्रेक किया, मैं यहाँ पे और इसको थोड़ा लंबा खींच लूँगा ताकि आपके लिए और आसानी हो, जैसे ही जोन को ब्रेक किया आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल चुकी है। और यहाँ पे आपको किसी टाइप के स्क्रीनर की भी ज़रूरत नहीं है, यही एक सबसे बड़ा स्क्रीनर है ये कॉन्सेप्ट कि पिछले कंसोलिडेशन को जब ब्रेक आउट करके स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ेगा तो आप सिंपली बाइंग पोजीशन पे काम कर पाएंगे। तो गाइस क्या स्टॉप लॉस आपको लगाना है, क्या टारगेट आपको रखना है, उसके बारे में भी मैं जानकारी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा।
जो कैंडल पाँच मिनट की जो भी कैंडल इस पर्टिकुलर एरिया को ब्रेक आउट करती है, उस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट जो है वो होगा आपका बाइंग लेवल, और उसके पहले वाली कैंडल जो है उसका लोवेस्ट पॉइंट होगा आपका स्टॉप लॉस। तो अब हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे लॉन्ग पोजीशन का एक फ्रेम, जिससे आपको समझ में आए कि क्या प्रॉफिट एंड लॉस हो सकता है। तो नौ तारीख कहाँ है गाइस, नाइन्थ ऑफ जुलाई आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो हमारा ब्रेकआउट लेवल था ये वाला, तो उसकी ऊपर की कैंडल थी ये। तो गाइज आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको गौर से देखना होगा, मैं जूम इन कर देता हूँ। ये जो कैंडल है इसके ऊपर हमने बाइंग पोजीशन बनाई, ठीक है, और आप देख पा रहे हैं ये उसकी पिछली वाली कैंडल है, ये पिछली वाली कैंडल की लो पे हम इसको स्टॉप लॉस रखेंगे। तो गाइज आप देख पा रहे हो जैसे ही ब्रेकआउट हुआ, अगर हम 15 मिनट में भी ट्रेड क्लोज कर देते तो हमें बहुत अच्छी खासी यहाँ पे प्रॉफिट हो जाती। रिस्क फैक्टर बहुत ही छोटा रहेगा इस स्ट्रेटेजी में, और ये यहाँ पे बजाज फिनसर्व में हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर बुलिश मार्केट रहेगा गाइज तो आपको बहुत सारे स्टॉक में ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलेगी जहाँ पे आप इस टाइप के ट्रेड्स ले पाएंगे। ये कोई नॉर्मल स्ट्रेटेजी नहीं है, ये बड़े बड़े ट्रेडर्स इस टाइप की स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं, और इस टाइप की स्ट्रेटेजी फॉरेन में ज़्यादा यूज़ होती है फॉरेक्स मार्केट में, लेकिन इक्विटी मार्केट में जो है वो आप इस पे काम कर पाएंगे और बहुत अच्छी प्रॉफिट आप जो है वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हो जैसे ही ब्रेकआउट हुआ हमारा स्टॉप लॉस ट्रिगर्ड हुआ ही नहीं, यानी कि पूरा ओपन एरिया था। उसके बाद स्टॉक ने जो है वो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ पे तेज़ी दिखाई है, और ये तेज़ी आपको हर स्टॉक में मिलेगी जब भी अपने कंसोलिडेशन एरिया से स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पे वी वैप का यूज़ कर सकते हैं कि अगर ब्रेकआउट के टाइम पे वी वैप स्टॉक प्राइस से नीचे होना चाहिए, ये कॉन्सेप्ट आप अपने माइंड में रखेंगे तो आपका ट्रेड और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। गाइज यहाँ पे वीडियो लंबी भी हो रही है, लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा था कि पांचों स्टॉक में अपॉर्चुनिटी कैसे मिलेगी कैसे नहीं मिलेगी उसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो इस टाइप के कॉन्सेप्ट को लेके आप चल सकते हैं, डेफिनेटली आप एक अच्छी प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एक बार फिर बताना चाहूँगा कहाँ पे आपको एंटर करना है, आप देख लीजिए यहाँ पे जैसे ही ब्रेकआउट होगा, जैसे ही आप ब्रेकआउट कहाँ पे हुआ, हमें इस कैंडल पे ब्रेकआउट हुआ, तो इस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट जो है ये वाला, यहाँ पे आपको बाइंग करनी है। स्टॉप लॉस रहेगा पिछली कैंडल का लोवेस्ट पॉइंट, यानी कि ये वाली कैंडल का लोवेस्ट पॉइंट। और यहाँ से आप देख पा रहे हो लेवल जो यहाँ पे परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है स्टॉक में वो बहुत ही बेहतरीन रहा। गाइज ये सिर्फ एक स्टॉक में हमें देखने को मिला प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन यानी कि 9 जुलाई को, लेकिन आप मंडे को कोशिश करिएगा इस टाइप के कॉन्सेप्ट पे काम करने की। बस आपको आदत लग जानी चाहिए कि कैसे कंसोलिडेटिंग एरिया को आपको फाइंड आउट करना है और कैसे आप रियल ब्रेकआउट जो पॉइंट है उसको कैच कर पाओगे। अगर आप इस चीज़ में पकड़ बना लोगे रूटीन ट्रेड करते हुए, आप, आप स्टार्टिंग में पेपर ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप रूटीन इस टाइप की स्ट्रेटेजी पे काम करोगे तो आपकी पकड़ बैठ जाएगी और बहुत अच्छी प्रॉफिट जो है वो आप ले पाएंगे। और अगर आपको ये स्ट्रेटेजी समझ में आ गई है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा गाइज वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर की जाती है उसके पीछे बहुत सारे रिसर्च होते हैं, मेहनत होती है और टाइम लगता है गाइज इन सब चीज़ों को आपके साथ शेयर करने के लिए। हमें भी यहाँ पे बैक टेस्टिंग करनी होती है, तो आपका एक लाइक जो है वो इस वीडियो पे हमें प्रोत्साहन देगा आगे नई वीडियो लाने के लिए। तो गाइज मिलता है एक साथ किसी और नई वीडियो में, और अगर आपको कोई डाउट आ रहे हैं इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी को लेके तो इसका सेकंड पार्ट भी बनाऊंगा और मैं कोशिश करूंगा कि सेकंड पार्ट जो है वो लाइव सेशन के साथ हो, यानी कि लाइव मार्केट में हो, तो और भी अच्छा मज़ा आएगा आपको समझाने में। चलिए गाइज मिलता है एक साथ किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Love you all, take care, bye bye.